इस विडियो में हम देखेंगे कि M-Safe Stairway Skaffolding में बोद साइड 1.35 मीटर Cantilever safely कैसे Dismantle करते हैं सबसे पहले Cantilever वाले पार्ट्स को Dismantle करना है इसके लिए Cantilever पर लगे हुए Gartels को निकाल लेते हैं और फिर Gartel Frames को भी Unlock करके निकाल लेते हैं इसके बाद दूसरे साइड लगे Cantilever पर लगे हुए Gartels और Gartel Friends को भी Unlock करके निकाल लेते हैं Cantilever पर लगे हुए Plain Platform को भी Unlock करके निकाल लेते हैं टावर असेंबल करते समय ध्यान रहे वरकर्स को Safety Harness पहनना जरूरी है जिससे वो अपने साथ लॉक करते हुए टावर को असेंबल करेंगे फिर बागे बच्चे हुए Gartel Frame को भी निकाल लेते हैं फिर दोनों साइज में लगे हुए 1.35 मीटर Cantilever को भी एक एक करके Unlock करते हुए निकाल लेते हैं जैसे कि इस वीटो में आप देख सकते हैं और इस तरह से Stairway Scap Folding में लगे हुए बोद साइड 1.35 मीटर Cantilever को सेफली तरीके से सब्सक्राइब कर सकते हैं इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कॉमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बगर में दिये गए बेल बटन को जरूर दबाएं जिससे आपको आने विल्ले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें झाल झाल